Hello my dear students, this is doctor Akanksha Agarwal, आपकी गुरुमा। और आज के PODCAST सेशन बहुत अमेजिंग होने वाला है क्योंकि PLANT GROWTH AND DEVELOPMENT एक ऐसा चैप्टर है जिससे स्टूडेंट्स को बड़ा डर लगता है। इतने सारे हॉर्मोन्स, उनके इतने सारे फंक्शन, समझ ही नहीं आता कैसे याद करें, क्या याद करें। और क्वेश्चन यहाँ से आता है। लास्ट दो सालों से ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, चार चार क्वेश्चंस तक यहाँ से आ रहे हैं। मैं आपको एक एक लाइन की ट्रिक याद करवाऊंगी, I promise story सुनाऊंगी और आपको पूरे के पूरे हॉर्मोन्स टिप्स पर हो जाएंगे, मेरा वादा है। चलिए आइए हम शुरू करते हैं PLANT GROWTH AND DEVELOPMENT chapter के PODCAST को। स्टूडेंट, यहाँ पर पहला वर्ड आया है ग्रोथ। ग्रोथ क्या होता है? देखिए, किसी भी पेड़ के जो शुरुआत होती है, फर्स्ट स्टेप जो होता है डेवलपमेंट में, that is the seed germination. अगर बाहर फेवरेबल कंडीशन है तो वो सीड जर्मिनेट करती है, रूट शूट पूरा पेड़ बनता है। पर अगर बाहर अनफेवरेबल कंडीशन है तो हम जानते हैं सीड डॉर्मेंट हो जाती है, वाटर लूज करती है, डिहाइड्रेशन होता है, पीरियड ऑफ रेस्ट में जाती है, जिसे हम बोल देते हैं डॉर्मेंसी। और जब फेवरेबल कंडीशन रिटर्न होती है then it again resume its metabolic activity और वो दोबारा से जर्मिनेट करती है। यानी ग्रोथ क्या होता है स्टूडेंट्स? ग्रोथ हमने लिविंग वर्ल्ड में भी पढ़ा है, एक परमानेंट इरिवर्सिबल इंक्रीज होता है। किसमें? या तो सेल का साइज नंबर बढ़े, या हम कह सकते हैं अगर वो होगा तो टिश्यू बढ़ रहा है, और टिश्यू बढ़ रहा है यानी ऑर्गन, यानी ऑर्गन या टिश्यू या सेल, उसका साइज, उसका नंबर, कुछ भी बढ़ना। और सेल का साइज बढ़ना मतलब प्रोटोप्लाज्म लिविंग मैटर का बढ़ना, that is called growth. अब पेड़ों में ग्रोथ हम जानते हैं अनलिमिटेड यानी इनडिटर्मिनेट होती है क्योंकि मेरिस्टेमेटिक टिश्यू थ्रू आउट लाइफ रहता है। और पेड़ों में ओपन ग्रोथ होगी यानी इनडिटर्मिनेट, अनलिमिटेड, इनडेफिनेट या ओपन ग्रोथ होगी, और लोकलाइज्ड ग्रोथ होगी। एनिमल में डिफ्यूज होती है, कहीं से भी ग्रोथ हो रही है, पर जान पेड़ों में लोकलाइज्ड ग्रोथ है क्योंकि मेरिस्टेम सर्टेन लोकेशंस पे प्रेजेंट है, बस वहीं से ही पेड़ की ग्रोथ होगी। सो प्लांट्स में indeterminate, open and localised growth है। हम ऑलरेडी एनाटॉमी में भर भर के अच्छे से पढ़ चुके हैं स्टूडेंट्स की पेड़ों में अगर लंबाई बढ़ रही है, इंक्रीज इन लेंथ, तो उसे प्राइमरी ग्रोथ बोलते हैं, और चौड़ाई बढ़ेगी, इंक्रीज इन गर्थ, तो उसे सेकेंडरी ग्रोथ कहते हैं। प्राइमरी ग्रोथ में हम जानते हैं apical meristem and intercalary meristem का रोल होगा, जबकि सेकेंडरी ग्रोथ में लेटरल मेरिस्टेम का रोल होगा, जिसमें cork cambium and vascular cambium आता है, आप जानते हैं। Increase in the secondary growth जो है, गर्थ जो है, वो मोनोकॉट्स में नहीं होती, वो जिम्नोस्पर्म और डाइकॉट्स में होगा, और डाइकॉट्स में भी रूट और स्टेम में होगा, लीफ में कभी सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है। अब आइए हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और हम पेड़ों में पढ़ समझते हैं कि एरिथमेटिक और ज्योमेट्रिक ग्रोथ क्या होता है। बड़ा आसान है स्टूडेंट, समझिए समझिए कि एक पेरेंट मेरिस्टेमेटिक सेल है, इसने डिवाइड करके दो डॉटर सेल बनाए, दोनों ने फिर डिवाइड करके चार बनाए, चार से आठ, आठ से सोलह, यानी वन से टू, टू से फोर, फोर से एट, एट से सिक्सटीन, क्योंकि दोनों डॉटर सेल फिर से डिवाइड करते जा रहे हैं, यानी बहुत तेजी से ग्रोथ होगी, इसे ज्योमेट्रिक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कहते हैं।
इसमें पहले लैग फेज आया, एक से दो, दो से चार, चार से आठ, फिर लॉग एक्सपोनेंशियल फेज आया। बट क्योंकि अदर फैक्टर्स लिमिटिंग होंगे इसीलिए डिक्सेलरेशन और फिर स्टेबल स्टेशनरी यानी एसिम्प्टोट फेज आएगा, यानी इसका एस शेप या सिग्मॉइड शेप का कर्व आएगा। अगर मैं इसे ग्राफ पे प्लॉट करके देखूँगी तो मुझे क्या पता चलेगा, मुझे फाइनल साइज पता करना है मान लीजिए, तो final size is equal to initial size multiply by e to the power R T, जहाँ पर आर है कि कितनी ग्रोथ हुई है, टी मतलब कितने टाइम में हुई और ई मतलब बेस ऑफ नेचुरल लॉग। लेकिन एरिथमेटिक ग्रोथ का क्या मतलब है? एरिथमेटिक ग्रोथ का मतलब होता है कि वन पेरेंट से जो दो डॉटर सेल्स बने उनमें से वन विल डिवाइड और दूसरा वाला डिफरेंशिएट हो जाएगा, सेल साइकिल एग्जिट करके अपना काम करेगा। यानी एक से दो बने, अब दो से चार नहीं तीन बनेंगे, क्योंकि एक पेरेंट एक डॉटर सेल विल डिवाइड तो वो दो सेल बनाएगा, बट एक परमानेंट वाला में कन्वर्ट हो गया। फिर वो जो दो बने उनमें से फिर एक परमानेंट हो जाएगा and only one will retain the property of cell division, एक ही आगे डिवाइड करेगा। यानी यहाँ धीरे धीरे ग्रोथ हो रही है, वन से टू, टू से थ्री, थ्री से फोर, फोर से फाइव, इसे एरिथमेटिक ग्रोथ बोलते हैं। इसे अगर आप ग्राफ पे प्लॉट करेंगे तो धीरे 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 सीधी लीनियर लाइन की तरह लीनियर कर्व बनेगा। इसमें हो जाएगा एल टी यानी फाइनल लेंथ अगर मैं कैलकुलेट करूँ is equal to L zero यानी initial length plus R T. R मतलब कितनी ग्रोथ हुई है, ग्रोथ रेट, और टी मतलब कितने टाइम में हुई है। बस ऐसा समझ लो जैसे अगर हर हफ्ते दो सेंटीमीटर बढ़ रहा है तो पाँच हफ्ते बाद कितना बढ़ जाएगा, तो पाँच इंटू दो दस सेंटीमीटर। और शुरू में मान लो दस सेंटीमीटर था, यानी अब कितनी हो गई लंबाई, दस प्लस दस बीस centimetre. So L T is equal to L zero plus R T हो जाएगा, लीनियर कर्व आएगा। जबकि ज्योमेट्रिक ग्रोथ में सिग्मॉइड कर्व आ रहा है, एस शेप्ड कर्व आ रहा है, और W one is equal to W zero into multiply by e to the power R T आ रहा है। तो ध्यान रखना ये सब कुछ। अब पेड़ों में कैसी ग्रोथ होती है, देखो वैसे तो पूरी जिंदगी पेड़ धीरे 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 ग्रो करते हैं, यानी एरिथमेटिक ग्रोथ होती है। बट अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में ज्योमेट्रिक ग्रोथ होती है, जब एम्ब्रियो बनता है एक से दो, दो से चार, चार से आठ, शुरू में तो ज्योमेट्रिक ग्रोथ होती है। अब स्टूडेंट एक और वर्ड दिया है हमारी एनसीईआरटी में, और वो है एब्सोल्यूट ग्रोथ क्या होती है और रिलेटिव ग्रोथ क्या होती है। इसको ऐसे समझो, मान लीजिए एक इंसान है जिसकी सैलरी फाइव थाउजेंड रुपीज है और वो टेन थाउजेंड हो गई, और एक इंसान है जिसकी सैलरी फिफ्टी थाउजेंड थी और अब फिफ्टी फाइव थाउजेंड हो गई। मैं आपसे पूछूँगी बताओ दोनों की सैलरी कितनी बढ़ी, तो आप कहोगे पांच हजार, दोनों की पांच हजार बढ़ोतरी हुई है, यानी एब्सोल्यूट टोटल इनकम जो इंक्रीज हुई है वो फाइव थाउजेंड इंक्रीज हुई है। यानी यहाँ पे भी अगर कोई पत्ती पांच से दस सेंटीमीटर स्क्वायर हो रही है या फिफ्टी से फिफ्टी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर हो रही है एक हफ्ते में, तो हम कहेंगे दोनों की ही absolute growth five centimetre square in one week है। लेकिन मैं तो ये जानना चाहती हूँ कि बताओ कितना परसेंट इंक्रीमेंट मिला है सैलरी में, तो आप कहोगे मैम जिसका पचास हजार से पचपन हजार हुई है उसको तो केवल दस परसेंट का ही राइज मिला है, पर जिसकी पांच हजार से दस हजार हो गई उसकी सैलरी डबल हो गई, हंड्रेड परसेंट राइज मिल गया है। तो जी हाँ स्टूडेंट्स, अगर फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर से टेन सेंटीमीटर स्क्वायर हो रही है तो कितना परसेंट इंक्रीज है, इसे रिलेटिव ग्रोथ बोलते हैं। यानी final growth minus initial growth divided by initial growth के विथ रिस्पेक्ट टू कितनी बड़ी है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ये परसेंटेज में आ जाएगी। समझ आ गया? तो एब्सोल्यूट ग्रोथ दोनों की five centimetre square in one week है, पर रिलेटिव ग्रोथ फर्स्ट केस में हंड्रेड परसेंट और सेकंड केस में केवल टेन परसेंट है। यानी हम क्या समझ रहे हैं कि ग्रोथ को मेजर किया जा सकता है। ये सब मैं मेजरमेंट ही तो बता रही हूं आपको, arithmetic growth, geometric growth, relative growth, absolute growth. So growth is measurable. Growth measure करना मतलब प्रोटोप्लाज्म में बढ़ोतरी मेजर करना, पर वो तो हम कर नहीं सकते, तो हम क्या करें? हम टोटल वेट कितना इंक्रीज हो रहा है, फ्रेश वेट में इंक्रीज, या पानी निकाल दो ड्राई वेट में इंक्रीज, या लेंथ में इंक्रीज, वॉल्यूम में इंक्रीज, साइज में इंक्रीज, सेल नंबर में इंक्रीज, इन सब तरीके से ग्रोथ को फाइंड आउट कर सकते हैं। एनसीईआरटी में फोर एग्जाम्पल्स दिए स्टूडेंट, ध्यान से सुनिएगा। पोलन ट्यूब की लंबाई, लेंथ कितनी इंक्रीज हुई है, वैसे ग्रोथ देखते हैं। एक डॉर्सी वेंट्रल यानी डायकॉट की लीफ, पत्ती की ग्रोथ हम उसके सरफेस एरिया में इंक्रीज से चेक करते हैं। और वाटरमेलन, तरबूज में एक सेल साढ़े तीन लाख, three point five lakh times increase होता है। और मेज, मक्के का जो रूट टिप सेल है, रूट अपाइकल मेरिस्टेमेटिक सेल, वो वन आवर में सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, साढ़े सत्रह हजार नए सेल्स प्रोड्यूस करता है, यानी सेल नंबर में ग्रोथ हम देख रहे हैं। कैसे याद रखोगे? वेस्ट, वेस्ट मतलब डब्ल्यू यानी वाटरमेलन, और वेस्ट स आ रहा है यानी साइज, तो वाटरमेलन में साइज इंक्रीज होता है साढ़े तीन लाख। और एम से मेज, और मेज में नंबर बढ़ता है एन, साढ़े सत्रह हजार पर आवर। मजे आ गए। चलिए अब ग्रोथ के फेजेस क्या होते हैं, इसे एनाटॉमी में हम डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले मेरिस्टेमेटिक जोन है, जहां पे सेल्स छोटे-छोटे होंगे, स्मॉल होंगे, क्योंकि उन्हें फटाफट से ग्रो डिवाइड ग्रो डिवाइड करना है। थिन प्राइमरी वॉल होगी, वैक्यूल ना के बराबर या एब्सेंट होगा, डेंस साइटोप्लाज्म होगा, प्रोमिनेंट न्यूक्लियस होगा, मेटाबॉलिकली एक्टिव सेल्स होंगे, डिवाइडिंग सेल्स होंगे। नाउ इसके ऊपर जोन ऑफ इलोंगेशन या एनलार्जमेंट आएगा। यहां पे they have lost the property of division, vacuolization, vacuole बन गया है, इसीलिए सेल लंबा हो गया है। और उसके प्रॉक्सिमल होगा जोन ऑफ मैच्योरेशन, जहां डिफरेंशिएशन हो जाएगा प्रॉपर। ऑफ कोर्स यहां पे भी प्रॉपर्टी ऑफ डिवीजन तो लॉस्ट ही है। और जहां मैच्योर होता है, मैं कुशाग्र की मस्त कहानी से आपको सिखाती हूँ एनाटॉमी में, वहां मूछें आती हैं, यानी कि मैच्योर, जब शादी होगी मैच्योर होंगे तो मूछें आ गई हैं, यानी मैच्योरेशन जोन में रूट हेयर होते हैं, जो एपिडर्मिस के ही एक एक सेल है, यूनिसेल्यूलर एपिडर्मिस है, जो surface area for absorption of water and minerals को इंक्रीज कर देता है, आप जानते हैं। सो, यहां पर हमने क्या क्या समझ लिया है स्टूडेंट्स, हमने बहुत सारे तरह की ग्रोथ, ग्रोथ मेजरेबल है, ऑक्सानोमीटर से ग्रोथ मेजर करते हैं। ऑक्सीन का मतलब ही होता है ग्रोथ, यानी ग्रोथ को मेजर करने वाला इंस्ट्रूमेंट ऑक्सानोमीटर। अब ग्रोथ के लिए क्या-क्या कंडीशंस चाहिए भाई, बड़ा आसान है इसको समझना। वही कंडीशंस जो हमारी ग्रोथ के लिए चाहिए, हमें खाना चाहिए, इन्हें भी चाहिए माइक्रो एंड मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, ताकि प्रोटोप्लाज्म बनाए और खाने को ऑक्सीडाइज करके एनर्जी एटीपी बनाए फॉर ग्रोथ। हमें पानी चाहिए, इन्हें भी वाटर चाहिए। वाटर मीडियम है जिसमें सारे एंजाइम्स काम करेंगे। वाटर से टर्जिडिटी मिलती है वैक्यूल में, वही पानी तो है जो सेल को फुला के रखता है, मीडियम की तरह काम करता है। इवन आपको पता है कि बॉन्ड्स जो हैं, पेप्टाइड बॉन्ड, ईस्टर बॉन्ड को, ग्लाइकोसिडिक, कोई भी बॉन्ड तोड़ने के लिए भी वाटर चाहिए, तो water is very very important. Now हमें और क्या चाहिए? हवा, ऑक्सीजन, इन्हें भी एयर ऑक्सीजन चाहिए ताकि वो ऑक्सीडेशन, एरोबिक रेस्पिरेशन करके एटीपी जनरेट कर सके। हमें लाइट चाहिए, इन्हें भी लाइट चाहिए। Root away from light, shoot towards light grow करेगी। और लाइट कई जगह पर ड्यूरेशन ऑफ लाइट इंपॉर्टेंट है, फूड फूल खिलाने के लिए हम अभी समझेंगे फोटोपीरियोडिज्म। टेम्परेचर ऑप्टिमम होना चाहिए, ना कम ना ज्यादा। बहुत ज्यादा गर्मी होगी तो भी एंजाइम्स इनएक्टिव हो जाएंगे और ठंड होगी तो भी, यानी any deviation from this optimum range will be detrimental, harmful. इसके अलावा ग्रेविटी का भी असर आता है। तो nutrients, water, air, light, temperature and gravity, ये सारी कंडीशंस हो गई। अब आइए कुछ टर्म समझते हैं जो आपने एनाटॉमी में बहुत डिटेल में हालांकि ऑलरेडी पढ़े होंगे, तो अपने लिए बच्चों का खेल है। Differentiation, de differentiation and redifferentiation. Student, जब एक प्राइमरी पहली बार मेरिस्टेमेटिक सेल है और उसने सेल साइकिल एग्जिट करने का डिसीजन लिया कि अब मैं डिवाइड नहीं करूंगा, मैं परमानेंट बनूंगा, तो उसे कहेंगे प्राइमरी परमानेंट टिश्यू और इस प्रोसेस को कहेंगे डिफरेंशिएशन। जैसे प्राइमरी जाइलम, प्राइमरी फ्लोएम, ये सब प्राइमरी परमानेंट टिश्यू है, डिफरेंशिएशन से बना है। लेकिन अगर कभी इन्होंने वापस से सेल साइकिल में एंट्री ली तो उसे कहेंगे फिर से बने वो मेरिस्टेमेटिक सेकेंडरी मेरिस्टेम बन रहे हैं, तो अब इस प्रोसेस को कहेंगे डी डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन का उल्टा। और डिवाइड करने के बाद जब ये फिर से सेल साइकिल एग्जिट करेंगे, दोबारा से परमानेंट टिश्यू बनाएंगे, सेकेंडरी परमानेंट टिश्यू, तो उसे कहेंगे रीडिफरेंशिएशन। यानी secondary xylem, secondary phloem, secondary cortex, cork, ये सब सेकेंडरी परमानेंट टिश्यू है, रीडिफरेंशिएशन से बना है। अब नेक्स्ट टर्म एनसीईआरटी में जो दिया हुआ है, एनसीईआरटी में एक बड़ा मजेदार एग्जाम्पल दिया, एक डायग्राम दिया जो अच्छे अच्छे बच्चों को समझ में नहीं आता, बहुत ईजी है वो, समझो। एक सेल है, divide grow, grow divide, grow divide, grow divide, इसे मेरिस्टेम लिखा है। फिर प्लाज्मेटिक ग्रोथ दी है, यानी उसकी ग्रोथ हुई, ग्रोथ में उसने डिफरेंशिएशन भी कर लिया तो वो मैच्योर बन गया। इलोंगेशन, मैच्योरेशन के बाद मैच्योर सेल बन गया, मैच्योर सेल फिर बूढ़ा होगा यानी सेनेसेंस, और उसके बाद डेथ हो जाएगी। अब आइए एक टर्म पढ़ते हैं, प्लास्टिसिटी क्या होता है। स्टूडेंट बड़ा मजेदार है। धनिया जब आप घर पर लाते हैं तो धनिये में अगर आप फूल खिलने के पहले वाले धनिये के पेड़ से धनिया तोड़ेंगे तो धनिये की पत्ती का शेप अलग है और फूल खिलने के बाद तोड़ेंगे तो अलग है। यानी जीवन के अलग अलग, लाइफ के अलग अलग फेज में पेड़ का पत्ती बनाने का रिस्पॉन्स अलग अलग है।
या एक पेड़ है बटरकप, बटरकप पेड़ में पानी का पेड़ है, इसकी कुछ लीव्स वाटर के इनसाइड है और कुछ लीव्स पानी के ऊपर है। जो पानी के ऊपर है वो बड़ी बड़ी पत्तियाँ हैं ताकि खूब अच्छे से ट्रांसपिरेशन एयर एक्सचेंज कर सके, और पानी के अंदर पतली पतली डाइसेक्टेड लीव्स हैं। अगर बड़ी बड़ी पत्तियाँ होती तो वाटर करंट उन्हें तोड़ देता, तो पानी उनके बीच से निकल जाए। तो फेज सेम है but according to habitat, environment कि एक्वाटिक है या टेरेस्ट्रियल है, शेप ऑफ द लीव्स अलग है। दोनों ही केस में शेप ऑफ द लीव्स अलग है, shape of the leaf, leaf मतलब फाइलो, और शेप डिफरेंट यानी हेट्रोफाइली, यानी प्लांट का डिफरेंट रिस्पॉन्स है, डिफरेंट पाथवे फॉलो होगा, या तो एनवायरनमेंट डिफरेंट होने के कारण जैसा बटरकप में हो रहा है, या फेज ऑफ लाइफ डिफरेंट होने के कारण जैसा कोरिएंडर, लार्कस्पर और कॉटन में हो रहा है। This is called plasticity. Heterophylly is an example of plasticity. तो ध्यान रखना सी एल सी यानी कॉटन, लार्कस्पर और कोरिएंडर में इंटरनल प्लास्टिसिटी है, फेज ऑफ लाइफ अलग-अलग होने के समय अलग-अलग शेप की लीव्स। और बटरकप में एक्सटर्नल एनवायरमेंटल प्लास्टिसिटी है, टेरेस्ट्रियल और एक्वाटिक हैबिटेट दोनों में अलग-अलग तरह की leaves. So this is about plasticity. अब आइए माय डियर स्टूडेंट्स, हम आ जाते हैं इसके सेकंड पार्ट पे, that is plant growth and development. But उसके, uh, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स, बट उसके पहले डेवलपमेंट क्या है भाई? बड़ा सिंपल है, डेवलपमेंट इज इक्वल टू जो ग्रोथ हो रही है, बढ़ोतरी, plus differentiation, that is the development. Done. अब आइए प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स की बात करते हैं, यानी प्लांट ग्रोथ हार्मोन्स की बात करते हैं। स्टूडेंट ध्यान रखो, ये स्मॉल है, ये सिंपल है और डाइवर्स केमिकल यानी डिफरेंट डिफरेंट केमिकल नेचर के हैं। इनमें से कुछ ग्रोथ को एनहांस करेंगे, इंक्रीज, तो प्लांट ग्रोथ प्रमोटर्स जिसमें ऑक्सिन, जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन आएँगे, और कुछ ग्रोथ को इनहिबिट करेंगे जिसमें एब्सिसिक एसिड मेन आता है और इथिलीन आता है। हालाँकि इथिलीन दोनों कैटेगरी में फिट हो सकता है, हम सीखेंगे, बट लार्जली इनहिबिटर। अब प्लांट ग्रोथ प्रमोटरी एक्टिविटी क्या है? ग्रोथ का प्रमोशन मतलब सेल एनलार्ज होना, सेल का नंबर बढ़ना, अलग-अलग पैटर्न्स बढ़ना, रूट शूट की ग्रोथ यानी ट्रॉपिक ग्रोथ होना, फिर फूल खिलना यानी फ्लावरिंग, फ्लावरिंग होगी तो फल आना यानी फ्रूट बनना, उसमें बीज आना यानी सीड बनना। तो सेल का नंबर, सेल का size, pattern formation, tropic growth, flowering, fruiting and seed formation, ये सब पॉजिटिव ग्रोथ है, प्रमोटर है। और इनहिबिट मतलब पत्तियाँ वगैरह झड़ना, एब्सिजन, फॉलिंग ऑफ, या बीज का डॉर्मेंसी में चले जाना, सो जाना, बुढ़ापा आना, सेनेसेंस, ये सारी एक्टिविटीज जो हैं ये सब इनहिबिटरी एक्टिविटीज है। अब आइए हमें फाइव पढ़ने हैं, ऑक्सिन, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन जो प्योरली प्रमोटरी हैं, एब्सिसिक एसिड प्योरली इनहिबिटरी, और इथिलीन जो which can fit into both the categories but largely majorly हम उसे इनहिबिटरी मानते हैं। क्यों, अभी हम देखेंगे।
तो सबसे पहले आइए हम इनके केमिकल नेचर की बात करते हैं। मैं आपको ट्रिक्स बता रही हूँ, ये ट्रिक्स से ही याद करना, इससे रिवाइज करना आपको बहुत हेल्प मिलेगी, क्योंकि मैच द कॉलम करके आता है और बड़े कंफ्यूजन होते हैं। सबसे पहले ए आई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट, यानी बहुत बहुत इंटेलिजेंट, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट यानी ऑक्सिन है, indole derivative, indole three acetic acid I A A, indole three butyric acid I B A, ये नेचुरल ऑक्सिन है। बट साइंटिस्ट ने लैब में two four D N A A naphthalene acetic acid, two four dichlorophenoxy acetic acid, ये सब two four D N A A artificial auxin बनाए हैं। तो ए आई यानी ऑक्सिन इंडोल डेरिवेटिव। कौन है artificial intelligent? C A, C A, C A, C A, C A का मतलब साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन एडिनाइन के डेरिवेटिव्स हैं। एडिनाइन मतलब जो प्यूरिन है। जैसे एक एग्जांपल है साइटोकाइनिन का काइनेटिन, जो एन सिक्स फर फ्यूरिल अमीनो प्यूरिन है। हमेशा ब्रेक करके याद करो, एन सिक्स फर फ्यूरिल अमीनो प्यूरिन। तो ए आई यानी auxin indole derivative, C A है चार्टर्ड अकाउंटेंट यानी साइटोकाइनिन एडेनाइन डेरिवेटिव्स। अब ये सी ए जी टी में गया, जी टी गौरव टावर बड़ी फेमस जगह है जयपुर में, जी टी। जी टी मतलब जिब्रलिन्स जी, और टी मतलब ये टर्पीन के डेरिवेटिव्स हैं। और वहां जाकर उसने देखा सब जगह एसी लगा हुआ है, ए सी, ए मतलब एब्सिसिक एसिड, सी मतलब ये कैरोटीनॉइड के डेरिवेटिव्स हैं। और उसके मुंह से देख के गैस निकली, मुंह से हवा निकली, यानी इथिलीन सी टू एच फोर एक गैशियस हार्मोन है। याद हो गया? ए आई सी ए जी टी में गया, ए सी देखा और इथिलीन गैस निकली। चलिए अब इनकी खोज डिस्कवरीज हम एक साथ समझ लेते हैं। सबसे पहले मैं बताती हूँ ऑक्सिन की डिस्कवरी। ऑक्सिन की पहला साइंटिस्ट के नाम है चार्ल्स डार्विन और उनके बेटे फ्रांसिस डार्विन। ये कैनरी घास, कैनरी ग्रास, ग्रास मतलब मोनोकॉट, और मोनोकॉट में आप जानते हो इनकी सीडली में कॉलियोप्टाइल मिलता है, तो ये कैनरी ग्रास के कॉलियोप्टाइल पर काम कर रहे थे। इन्होंने यूनिलेटरल एक तरफ से लाइट दी तो इन्होंने देखा कि टुवर्ड्स लाइट वो बेंड हो गया। इन्हें इन्होंने ये बताया कि जरूर इसकी टिप से कुछ ऐसा केमिकल निकल रहा है, ट्रांसमिसिबल इन्फ्लुएंस, जिसने इसकी बेंडिंग करवाई है। ये पहले दो साइंटिस्ट हैं ऑक्सिन से रिलेटेड, बट ऑक्सिन की डिस्कवरी, खोज का श्रेय और ऑक्सिन नाम जो दिया ये एफ डब्ल्यू वेंट ने दिया, जिन्होंने ह्यूमन यूरिन से ऑक्सिन को आइसोलेट किया। जी हाँ, ह्यूमन यूरिन में भी ये मिलता है। ऑक्सिन का मतलब ही होता है टू ग्रो। चलिए अब आ जाइए, हम आते हैं जिब्रेलिक एसिड की डिस्कवरी पर, यानी जिब्रेलिन। जिब्रेलिन की डिस्कवरी जो है वो कुरोसावा साइंटिस्ट ने की। ये जापान के पैथोलॉजिस्ट हैं, जापानीज पैथोलॉजिस्ट। ये एक चावल चावल राइस के पेड़ में एक बीमारी स्टडी कर रहे थे, बैकने फूलिश सीडलिंग डिजीज। इन इन्होंने एक फंगस जिब्रेला फ्यूजिकोराई से इन्फेक्ट कराया एक अनइन्फेक्टेड राइस प्लांट को और उसे बीमारी हो गई। यानी वो समझ गए कि जरूर इस फंगस का कोई केमिकल है जिससे बीमारी हुई है। जी हाँ स्टूडेंट्स, जिब्रेलिक एसिड की पहली खोज फंगस से हुई थी, जिब्रेला फ्यूजिकोराई। फंजाई में भी ये केमिकल बनता है, इसका मतलब।
सिर्फ पेड़ों में नहीं, ऐसा नहीं है। और वहीं से इसका नाम जिब्रेलिन या जिब्रेलिक एसिड पड़ा। अभी तक more than 100 gibberellic acid study किए गए हैं, बट सबसे intensively gibberellic acid three G A three को स्टडी किया गया है। अब आते हैं हम साइटोकाइनिन की खोज में। साइटोकाइनिन की खोज स्टूडेंट्स को सबसे सबसे खतरनाक लगती है। एक्चुअली इसमें अलग अलग साइंटिस्ट इन्वॉल्व हैं। सबसे पहले स्कूग एक साइंटिस्ट हुए हैं। स्कूग तंबाकू टोबैको के स्टेम के इंटरनोडल रीजन से कैलस बनाना चाह रहे थे। कैलस मतलब अनडिफरेंशिएटेड मास ऑफ सेल, जिससे पूरा पेड़ बनाया जा सके। तब तक ऑक्सिन की खोज हो चुकी थी, तो वो ऑक्सिन के साथ ही कोशिश कर रहे थे, पर वो कैलस बन नहीं रहा था। तो उन्होंने हिट एंड ट्राई दूसरी चीजें ऐड करना शुरू की। ऑक्सिन के साथ डीएनए एक्सट्रैक्ट डाल के देखा, यीस्ट एक्सट्रैक्ट डाल के देखा, vascular tissue xylem phloem add करके देखा और कोकोनट मिल्क ऐड करके देखा। जब इन चारों में से कुछ ऐड कर रहे थे तो कैलस प्रोलिफरेट हो रहा था, बन रहा था। वो समझ गए कि जरूर ये सेल डिवीजन में कुछ और भी केमिकल इन्वॉल्व है, जिसे बाद में साइटोकाइनिन नाम दिया गया। साइटो मतलब सेल का डिवीजन, साइटोकाइनेसिस करवाने वाला cell, cytokinesis promoting substance. Now इसके बाद स्कूग जी ने ही मिलर के साथ मिलकर मछली से इसे सबसे पहले खोजा, डिस्कवर किया, आइसोलेट किया, निकाला। मछली, जी हाँ, हेरिंग मछली के स्पर्म के डीएनए से, हेरिंग स्पर्म डीएनए, वो भी ऑटोक्लेव्ड डीएनए से सबसे पहले जिस साइटोकाइनिन को आइसोलेट किया उसका नाम है काइनेटिन एन सिक्स फरफ्यूरिल अमीनोप्यूरिन। ये पेड़ों में नहीं पाया जाता है। जी हाँ, अभी तक पेड़ों में इसकी खोज नहीं हुई। फिर जाकर एक साइंटिस्ट आए लेथम, जिन्होंने प्लांट में सबसे पहले कोकोनट और कॉर्न, मक्के में से, जिया मेज में से सबसे पहले एक साइटोकाइनिन को आइसोलेट किया, जो बैप था, बेंजाइल अमीनोप्यूरिन, इसका नाम रखा गया जियाटिन। और इसके बाद अब कई सारे पेड़ों से और आर्टिफिशियली भी बहुत सारे साइटोकाइनिन साइंटिस्ट ने बना लिए हैं। इसके अलावा मिलर ने 1955 में ये जो काइनेटिन था ना, खोजा था मिलर और स्कूग ने मिलकर, उसके क्रिस्टल्स भी बनाए थे। तो ये हो गई साइटोकाइनिन की खोज। अब आइए हम आ जाते हैं इथिलीन। इथिलीन की डिस्कवरी बड़ी मजेदार है। एच एच कजन्स 1910। देखो क्या हुआ, कुछ पके हुए राइपन्ड ऑरेंजेस थे और कुछ अध पके कच्चे केले थे। उन्होंने देखा इन राइपन्ड ऑरेंजेस के साथ रखने पर केले, बनानास भी पक गए। उन्हें समझ आया जरूर इस पके हुए संतरे में से कुछ वॉलेटाइल गैस निकल रही है जो इस केले के अंदर गई और इसे पका दिया। दैट इज इथिलीन हार्मोन. और जो एब्सिसिक एसिड है उसकी खोज बड़ी इंटरेस्टिंग है। मिड नाइनटीन सिक्सटीज की बात है, तीन साइंटिस्ट ने इंडिपेंडेंटली पेड़ में एक हार्मोन खोजा। एक ने उसे नाम दिया डॉर्मिन, क्योंकि वो डॉर्मेंसी करवाएगा। एक ने इनहिबिटर बी नाम दिया, एक ने उसे एब्सिशन टू नाम दिया। बाद में पता चला वो तीनों एक ही की बात कर रहे हैं और तब उसे एब्सिसिक एसिड नाम दिया गया, कैरोटिनॉइड का डेरिवेटिव एसी, याद आ रहा है। तो ये सारी डिस्कवरीज मैंने एक साथ बता दी, केमिकल नेचर एक साथ बता दी, ताकि दिमाग में कोई कंफ्यूजन ना रहे। अब आइए हम ऑक्सिन के बारे में बात करते हैं।
स्टूडेंट, ऑक्सिन जो है, ऑफ कोर्स कर्वेचर टेस्ट के थ्रू हम इसका बायो ऐसे करते हैं। ऑक्सिन में मैं एक कहानी सुनाऊंगी, आपको सब कुछ टिप्स पर हो जाएगा। एक लड़की है मोना, क्या नाम है? मोना। पर ये मोना की नहीं, मोना के बालों की कहानी है। मोना के बाल, बाल मतलब जैसे पेड़ के बाल होते हैं, यानी रूट। जी हाँ, स्टेम कटिंग को ऑक्सिन में डिप कर दो तो रूटिंग निकल आएगी, रूटिंग इसका पहला फंक्शन। नाउ दूसरा फंक्शन, मोना के बालों में गजरा लगा यानी फूल लगे हैं, जी हाँ, it initiates flowering in pineapple. तीसरा, एकदम स्मूथ बाल है, गुठलियां नहीं है, यानी बिना सीड का फ्रूट, यानी पार्थिनोकार्पी इन टोमेटो। तो मोना के बाल यानी रूटिंग ऑन स्टेम कटिंग, बालों में गजरा फूल यानी फ्लावरिंग इन पाइनएप्पल, और एकदम स्मूथ बाल यानी सीडलेस पार्थिनोकार्पी इंड्यूस करवाएंगे टोमेटो के अंदर। नाउ मोना के बाल लंबे हैं, उनको पानी की जरूरत है, धोना पड़ेगा, यानी जाइलम डिफरेंशिएशन। और बाल लंबे हैं यानी लंबे हो रहे हैं, सेल डिवीजन में भी इसका रोल है, प्रमोटरी एक्टिविटी है। बाल पुराने वाले झड़ने चाहिए और नए वाले नहीं झड़ने चाहिए, यानी ओल्ड लीफ फ्लावर को तो झड़वाएगा एब्सिशन, बट न्यू वालों को झड़ने से रोकेगा, क्योंकि ये प्रमोटरी है, ये नहीं एब्सिशन करवाएगा। Prevent abscission in younger ones, new ones, promote abscission in old ones. ठीक है, तो मोना के बाल हो गया रूटिंग, बालों में गजरा flowering in pineapple, parthenocarpy in tomato, बाल लंबे हैं, जाइलम डिफरेंशिएशन, सेल डिवीजन, ये सारी बातें हो गई। अब मोना जो है स्टूडेंट्स, ये सबके सर पे नाचती है, यानी अपाइकल डोमिनेंस, सब पर इसकी दादागिरी है, पूरा घर इसकी बात मानता है, यानी अपाइकल डोमिनेंस। अब इसका क्या मतलब है स्टूडेंट्स, आपको पता है एक अपाइकल बड टर्मिनल बड है जो पेड़ की लंबाई बढ़ाती है, और एक एक्सिलरी बड्स हैं, लेटरल बड्स, जो ब्रांचिंग करवाते हैं। अपाइकल बड, क्योंकि अपेक्स पर ही ऑक्सीजन बनता है, अपाइकल बड का डोमिनेशन होता है, वो लेटरल बड्स की ग्रोथ को इनहिबिट करते हैं, इसीलिए पेड़ लंबा तो होगा पर ब्रांचिंग लीव्स वो सब ज्यादा नहीं आएंगी। This is called apical dominance, auxin करवाता है अपाइकल डोमिनेंस। पर मान लीजिए कि मुझे किसी पार्क में झाड़ी लगानी है, हेज बनाना है, आपने देखा होगा उनकी हाइट ज्यादा नहीं होती पर उनमें बहुत सारी ब्रांचिंग और पत्तियां होती हैं, झाड़ियां। इसी तरह अगर मुझे चाय के बागान बनाने, टी प्लांटेशन, वहां पे भी लीव्स मुझे बहुत सारी चाहिए क्योंकि मैं उन्हें ही मार्केट में सेल करूंगी। तो tea making, tea plantation, hedge making में मैं टिप को कट कर दूंगी, डी कैपिटेशन, कैप हटा दूंगी, डी कैपिटेशन, तो अपाइकल डोमिनेंस हट जाएगा, लेटरल बड्स ग्रो कर जाएंगी। It is useful in that decapitation. तो ये हो गई मोना की दादागिरी, जो मोना सबके सर पर बैठती है, अपाइकल डोमिनेंस। और यही नहीं माय डियर स्टूडेंट्स, मोना का दिल बहुत बार टूटा है, तो मोना को कपल से बड़ी चिढ़ है, तो जहां भी मोना को डाइकॉट की वीड दिखती है, कपल्स, जोड़ा, डाई, डाइकॉट, वहां उसका खून कर देती है, यानी ये डाइकॉट वीडीसाइड या हर्बिसाइड है।
स्पेशली टू फोर डी वाला ऑक्सिन, और ये पीवाईक्यू है, वहां पर ऑक्सिन जिब्रेलिन ऐसे ऑप्शन नहीं थे, वहां पर ऑक्सिन के ही चार फॉर्म्स दे दिए थे, तो हमें क्लियर आना चाहिए two four D particularly dicot का वीडिसाइड है। So this is all about auxin. आ गए ना मजे, देखा कितने हंसते खेलते पढ़ा। अब आ जाओ जिब्रेलिन पर आते हैं। जिब्रेलिन, ज से जिब्रेलिन, ज से germination, gibberellin germination, gibberellin germination, तो जर्मिनेशन ऑफ सीड इसका पहला काम है। जर्मिनेशन मतलब स्प्राउटिंग, सीड का, बीज का आ, क्या बोलते हैं, अंकुरित होना। पता है कैसे होता है ये? एक्चुअली जब हम बीज को पानी देते हैं वो वाटर बीज के अंदर जाता है, तो जिब्रेलिक एसिड, जिब्रेलिन रिलीज होते हैं, और जिब्रेलिन जो होते हैं my dear students, वो उन जीन्स को एक्टिवेट करते हैं जिनसे अमाइलेज, माल्टेज एंजाइम्स बनते हैं, और वो फिर ग्लूको, ये जो स्टार्च है उसे तोड़ते हैं, एंडोस्पर्म में जो स्टार्च है, और उसको तोड़ के ग्लूकोज बनता है, और ग्लूकोज को यूज करके एटीपी बनाता है, एम्ब्रियो और जर्मिनेट करता है। तो जिब्रेलिन, ज से जिब्रेलिन, ज से जर्मिनेशन ऑफ सीड। आइए इसकी ट्रिक बताती हूँ। ट्रिक का पहला, गुड स्टूडेंट, गुड स्टूडेंट यानी germination of seed, Malti Das. Malti, Malti मतलब ये माल्टिंग प्रोसेस में यूज होगा, जहां वाइन बियर बनेगी वहां पे माल्ट बनाने में, इसी के कारण ये जो अमाइलेज बन रहा है ना, उससे जो माल्ट बनेगा। दास, डी ए एस, दास, डी और एस मतलब डीले सेनेसेंस, ये भी बुढ़ापा आने से रोकेगा। नेचुरली स्टूडेंट ये सब प्रमोटरी हैं तो बुढ़ापा आने से रोकेंगे, और क्योंकि डीले सेनेसेंस कर रहा है तो फ्रूट पेड़ पर ज्यादा दिन तक टिक सकता है, उसकी मार्केट वैल्यू, मार्केट पीरियड बढ़ जाएगा। तो गुड स्टूडेंट यानी जर्मिनेशन ऑफ सीड, मालती यानी malting process in cereals, Das यानी delay senescence, so fruit can be left over tree for a longer period of time, market value बढ़ेगी। So good student Malti Das applied apple, अभी बताती हूं, applied for BSE, B मतलब बोल्टिंग, एस शुगर केन और सी कॉनिफर, और BSc in general life science, general मतलब ग्रेप, लाइफ मतलब लेंथ, साइंस मतलब स्टॉक। अब ये सब इंटर रिलेटेड है, समझो। एक प्रक्रिया है बोल्टिंग। बोल्टिंग का सिंपल सा मतलब है, मान लीजिए कैबेज है, बीट रूट है, चुकंदर है, पत्ता गोभी है, इनमें नोड पास पास है, इंटरनोड शॉर्ट है, इसे रोजेट हैबिट प्लांट्स बोलते हैं। जैसी जिब्रेलिन का स्प्रे करोगे इंटरनोड लंबा हो जाएगा, इसे बोल्टिंग कहते हैं। तो बोल्टिंग मतलब internode elongation prior to flowering, internode elongation. तो जिब्रेलिन का स्प्रे करते ही इंटरनोड एलोंगेट हो जाता है। इस कारण क्या होगा, वो डंडी इलोंगेट हो जाएगी ग्रेप्स की, स्टॉक की लेंथ इलोंगेट होगी, ग्रेप्स अच्छे से अरेंज हो पाएंगे। एप्पल में हम थैलेमस खाते हैं, थैलेमस भी तो एक इंटरनोड है, वो इलोंगेट होगा तो एप्पल का शेप इंप्रूव हो जाएगा, साइज बढ़ जाएगा। शुगर केन, गन्ने में हम स्टेम यूज करते हैं, स्टेम लंबी हो जाएगी, इंटरनोड लंबा हो जाएगा तो शुगर केन की यील्ड, फसल बढ़ जाएगी, ट्वेंटी टन्स पर एकड़ तक हो जाती है। और कॉनिफर्स जो होते हैं स्टूडेंट्स, यानी जिम्नोस्पर्म्स, कॉनिफर्स, उनमें क्योंकि ये प्रमोटरी है तो ये जुवेनाइल वेजिटेटिव फेज, बचपना कम करके फटाफट रिप्रोडक्टिव फेज ले आएगा, तो जल्दी बीज सीड बन जाएगा, फूल नहीं आएगा, ये जिम्नोस्पर्म है, फूल नहीं आता।
तो अप्लाइड मतलब एप्पल का शेप इंप्रूव होना, फॉर बी एस ई, बी मतलब बोल्टिंग, रोजेट हैबिट वाले plants like cabbage and beetroot, S मतलब शुगर केन की यील्ड बढ़ना 20 टन पर एकड़, सी मतलब कॉनिफर्स में हैसन मैच्योरिटी, जल्दी मैच्योरिटी लाएगा तो सीड प्रोडक्शन अर्ली जल्दी होगा, एंड जनरल लाइफ साइंस मतलब ग्रेप्स की स्टॉक की लेंथ को बढ़ा देना। तो मेन अगर पूछें ओवरऑल तो जर्मिनेशन ऑफ सीड और बोल्टिंग, उससे सब कुछ याद रख सकते हो आप। ये हो गया जिब्रेलिक एसिड। अब आइए हम आ जाते हैं साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन में हमारी ट्रिक है सीएम, चीफ मिनिस्टर। सी मतलब साइटोकाइनेसिस करेगा, एम मतलब मॉर्फोजेनेसिस, मॉर्फोजेनेसिस मतलब मॉर्फोलॉजी, टिश्यू कल्चर में काम आता है स्टूडेंट्स ये। अगर ऑक्सिन साइटोकाइनिन इक्वल कॉन्सेंट्रेशन में तो कैलस बनता है, ऑक्सिन ज्यादा कर दो तो रूट बन जाएगी और साइटोकाइनिन ज्यादा कर दो तो शूट बन जाएगा। तो सी एम यानी सेल डिवीजन एंड मॉर्फोजेनेसिस। कौन है chief minister? P N Mishra. P N Mishra मतलब प्रमोट न्यूट्रिएंट मोबिलाइजेशन। ये न्यूट्रिएंट मोबिलाइज करेंगे और अगर न्यूट्रिएंट सब जगह मोबिलाइज होंगे, पहुंचेंगे तो बुढ़ापा नहीं आ पाएगा, यंग रहेगा। यानी सीएम पीएन मिश्रा दिल्ली से, दिल्ली से यानी delay senescence, promote nutrient mobilisation and delay senescence. Delhi से कहाँ आए? उड़ीसा आए। उड़ीसा आए मतलब ओवरकम अपाइकल डोमिनेंस। जी हाँ स्टूडेंट, जैसे ही अगर आपको ऑक्सीजन की दादागिरी रोकनी है, अपाइकल डोमिनेंस, आप साइटोकाइनिन का स्प्रे करो, साइटोकाइनिन अपाइकल बड को चुप बिठा देगी, एक्सिलरी बड ग्रो करेंगी, यानी अब लीव्स ब्रांचेस वो सब हो जाएंगे। मैंने क्या कहा मैं फिर बताती हूँ। सी एम यानी cytokinesis, morphogenesis, tissue culture. P N Mishra promote nutrient mobilisation, Delhi से डीले सेनेसेंस, उड़ीसा आए ओवरकम अपाइकल डोमिनेंस यानी ऑक्सिन की एंटागोनिस्टिक है, ऑक्सिन का उल्टा काम है इस मामले में। कब आते हैं वो? Tuesday and Saturday. Tuesday, Tuesday का मतलब टिश्यू कल्चर और सैटरडे मतलब ये शूट बनवाएंगे, कौन सी? लेटरल शूट, क्योंकि ओवरकम अपाइकल डोमिनेंस है तो लेटरल शूट बोलो, एडवेंटिशियस शूट बोलो, यानी कि न्यू लीव्स बनेंगे और लीव्स पे क्लोरोप्लास्ट बनेगा। एनसीईआरटी क्या लिखती है? Lateral shoot, adventitious shoot growth, new leaves और लीव्स के अंदर क्लोरोप्लास्ट, ये सब हो गया cytokinin. So easy my dear students. अब आइए हम पहले एब्सिसिक एसिड पढ़ लेते हैं जो टोटली इनहिबिटरी है, यानी शुरू के तीनों बुढ़ापा नहीं ला रहे हैं, यंग रख रहे हैं, और अब एब्सिसिक एसिड बुढ़ापा लाएगा। इसके लिए हमारी एक ट्रिक है स्टूडेंट्स। हमारे कॉलेज में एक रिजर्वॉयर टंकी है जो खुली पड़ी थी, तो मैं बता रही हूँ कि एक बी डी एस स्टूडेंट ने उसे बंद कर दिया है। A B D S student closed the reservoir. अ मतलब ये सबसे पहले एब्सिजन करेगा, नाम ही एब्सिसिक एसिड। एब्सिजन का मतलब जो लीव्स हैं, फ्लावर्स हैं, बड्स हैं, उन्हें झड़वाएगा, शेडिंग ऑफ करवाएगा, एब्सिजन नंबर वन।
Now B D S, B मतलब बड, एस मतलब सीड और डी मतलब डॉर्मेंसी। ये बड को और सीड को डॉर्मेंट बनाएगा क्योंकि बाहर प्रतिकूल परिस्थिति होगी। तो जिब्रेलिन जर्मिनेट कराता है और एब्सिसिक एसिड डॉर्मेंसी कराता है, यानी उस मामले में ये एंटी जिब्रेलिक एसिड है, उसका उल्टा काम कर रहा है। ऑक्सिन अपाइकल डोमिनेंस कराता है और साइटोकाइनिन उसको ओवरकम करवाता है, यानी इस मामले में ये दोनों एंटागोनिस्टिक हैं, ऑक्सिन और साइटोकाइनिन, और जिब्रेलिन और एब्सिसिक एसिड एंटागोनिस्टिक उल्टे हैं। तो बी डी एस यानी बड और सीड की डॉर्मेंसी को ब्रेक करेगा। नाउ स्टूडेंट क्लोज्ड द, यानी ये स्टोमेटा को क्लोज कर देगा। स्टूडेंट मतलब स्टोमेटा को क्लोज कर देगा, क्योंकि अभी स्ट्रेस की कंडीशन है, हम नहीं चाहते वाटर का एक्स्ट्रा लॉस हो, तो स्टोमेटा क्लोज हो जाता है, वो एब्सिसिक एसिड ही करवाता है। और क्लोज्ड द, द मतलब ट्रांसपिरेशन को भी डिक्रीज कर देगा, यानी कि ये एंटी ट्रांसपायरेंट है, स्टोमेटा क्लोज करवाएगा, स्ट्रेस की कंडीशन है, पानी की कमी है, तब निकलता है abscisic acid. Now close the reservoir, reservoir मतलब रेजिस्ट स्ट्रेस, ये स्ट्रेस हार्मोन है, स्ट्रेस में काम आता है। तो जब भी कहीं कट लगेगा, बाहर प्रतिकूल परिस्थिति है, पानी की कमी है, तो एब्सिसिक एसिड निकलता है, तो ये एब्सिशन करवाता है, ये डॉर्मेंसी करवाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये स्टोमेटा क्लोज करवा देता है, स्ट्रेस झेलने में मदद करता है। A BDA student closed the reservoir, resist stress. Done. चलिए ये लिख लेना, ये ट्रिक्स बहुत काम आएँगी। अब आ जाओ, हम आ जाते हैं इथिलीन पर। इथिलीन मैंने कहा था दोनों कैटेगरी में फिट हो सकता है। समझिए, इथिलीन जिब्रेलिन जैसी भी कुछ एक्टिविटीज करेगा, एब्सिसिक एसिड जैसी भी। एब्सिसिक एसिड जैसी दो मेन करता है। एब्सिसिक एसिड के मेन काम क्या है? एब्सिशन कराना और डॉर्मेंसी करवाना, बुढ़ापा लाना, ये दोनों काम ये करेगा। यानी ये एब्सिशन भी लाएगा और प्रमोट सेनेसेंस भी करवाएगा, ये बात ध्यान रखना। बुढ़ापा लाना और झड़वाना, ये दोनों काम एब्सिसिक एसिड जैसे हैं। बट कई जगह ये जिब्रेलिक एसिड की तरह जर्मिनेशन कराता है, जैसे आलू पोटैटो का जो ट्यूबर है उसका जर्मिनेशन, मूंगफली की सीड, पीनट सीड जर्मिनेशन, वो ये करवाएगा। तो कई जगह पे इसके जिब्रेलिक एसिड जैसे रोल है, बट मेजरली इनहिबिटरी मानते हैं। नाउ ये इवन डॉर्मेंसी को भी ब्रेक करवाता है, यहां पर भी जिब्रेलिक एसिड जैसा काम कर रहा है, बड की सीड की डॉर्मेंसी को भी ब्रेक करवाएगा। तो कुछ काम, अच्छा इवन ये बोल्टिंग करवाता है, जो डीप वाटर राइस प्लांट्स हैं उनमें इंटरनोड या पीटीओल लंबा कर देगा ताकि वो हिस्सा पानी के ऊपर आ जाए, तो ये भी जिब्रेलिक एसिड जैसा काम है बोल्टिंग। और ये कुछ कुछ काम ऑक्सिन जैसे भी कर रहा है, जैसे ये भी पाइनएप्पल में फ्लावरिंग कराएगा, मैंगो में फ्लावरिंग करवाएगा, कुकुम्बर खीरे में फीमेल फ्लावर बनवाएगा, फीमेल फ्लावर में ही ओवरी है, वहीं पर फ्रूट यानी कुकुम्बर खीरे की यील्ड बढ़ जाएगी अगर इथिलीन रिलीज हो गया। मेन काम ही है इसका फ्रूट की राइपनिंग करवाना, पकवाना। तो ये क्या क्या कर रहा है आइए हम समझते हैं। हमने क्या कहा कि एब्सिजन और बुढ़ापा लाना प्रमोट सेनेसेंस, ये एब्सिसिक एसिड जैसा कर रहा है। पोटैटो ट्यूबर की स्प्राउटिंग, पीनट सीड का जर्मिनेशन, आ, जो है अपना क्या बोलते हैं, डीप वाटर राइस प्लांट्स में इंटरनोड पीटीओल का इलोंगेशन और सीड बड की डॉर्मेंसी ब्रेक करना, ये सारे जिब्रेलिक एसिड जैसे रोल हो गए। और पाइनएप्पल, मैंगो, कुकुम्बर में फ्लावरिंग करवाना, कुकुम्बर में फीमेल फ्लावर्स बनवाना, उसकी यील्ड बढ़वाना, यही नहीं पाइनएप्पल में एक साथ सारे फल आए यानी फ्रूट सिंक्रोनाइजेशन कराना, ये सब ऑक्सिन जैसे काम हो गए। तो कुछ प्रमोटरी एक्टिविटीज हैं, कुछ इनहिबिटरी एक्टिविटीज हैं, आपको प्रूव कर रही हूं बार बार। और एक इसकी अपनी एक्टिविटी है, समझो। देखो शूट लंबी कौन कर रहा है? Auxin, apical dominance. Lateral shoot कौन बनवा रहा है? Cytokinin by overcoming apical dominance. Root कौन बनवा रहा है? प्राइमरी रूट ऑक्सिन। पर लेटरल रूट और उस पर रूट हेयर कौन बनवाएगा? इथिलीन बनवाता है। तो ध्यान रखना कि रूट शूट की वो वाली बात तो ऑक्सिन है, जिसमें अगर साइटोकाइनिन बढ़ा देते हैं तो शूट बनती है कैलस में से, ऑक्सिन बढ़ाते हैं तो रूट बनती है। पर लेटरल शूट्स ऑक्सिन साइटोकाइनिन का काम है by overcoming apical dominance of auxin, और लेटरल रूट और रूट एयर ये भी इथिलीन का काम है। तो हमने क्या ट्रिक बनाई है, देखिए त्रिशा सैट, त्रिशा, त्रिशा मतलब इसमें ट्रिपल रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। सैट, सैट मतलब जो डाइकॉट की सीडलिंग है उसमें एस मतलब स्वेलिंग हो जाएगी, ए मतलब एक अपाइकल हुक बनता है, और टी मतलब ट्रांसवर्स हॉरिजॉन्टल ग्रोथ होगी डाइकॉट की सीडलिंग में। So Trisha sat and she put some ripe potato, ripe मतलब राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स, पोटैटो मतलब पोटैटो के ट्यूबर में जर्मिनेशन कराना। Add, she added, Trisha sat and added, added मतलब एब्सिजन करवाना। क्या ऐड करा? सम, सम मतलब सेनेसेंस, बुढ़ापा लाना। सम पोटैटो, राइप पोटैटो यानी ripening of fruits and potato का जर्मिनेशन कराना, और साथ में पीनट बटर, पीनट मतलब पीनट मूंगफली की सीड का जर्मिनेशन कराना। Butter on bread, butter, butter मतलब, अ, बड, और ब्रेड मतलब, अ, ब्रेक करेगा डॉर्मेंसी को। इसके अलावा मैंने आपको बता दिए हैं, मैं एक बार फिर से बोल देती हूँ, दोबारा बोलती हूँ, फिर से सुन लीजिए। बुढ़ापा, सेनेसेंस लाना और एब्सिशन कराना एब्सिसिक एसिड जैसा काम है। आलू के अंदर potato tuber, peanut seed germination, break bud dormancy, rice, deep water rice plants में पीटीओल का इलोंगेशन, इंटरनोड का इलोंगेशन ताकि वो पार्ट अबव द वाटर आ जाए, ये सारे काम इसके जिब्रेलिक एसिड जैसे हैं। और मैंगो में फ्लावरिंग कराना, कुकुम्बर में फीमेल फ्लावर्स बनवा के उसकी यील्ड बढ़वाना, और पाइनएप्पल में भी फ्लावरिंग करवाना और फ्रूट सिंक्रोनाइजेशन करवाना, ये सब ऑक्सिन जैसे काम है। इसके अलावा लेटरल रूट्स और रूट हेयर बनवाना। नाउ माय डियर स्टूडेंट, क्योंकि एब्सिजन भी करवाता है, इसे यूज करते हैं thinning of cherry, cotton and walnut. इसको समझो, अगर आप अखरोट तोड़ने जाओगे, चेरी तोड़ने जाओगे तो एक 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 पेड़ से नहीं तोड़ सकते। आप इथिलीन का स्प्रे करो, सारे एक साथ झड़ जाते हैं। This is called thinning of cotton, cherry and walnut.
इसके अलावा फ्रूट राइपनिंग में ध्यान से सुनो, जो ये फल पकवाता है क्लाइमेट्रिक फ्रूट्स को राइप कराता है। क्लाइमेट्रिक फ्रूट्स मतलब वो फ्रूट्स जिन्हें राइपनिंग के टाइम पर बहुत एनर्जी चाहिए। इसमें टोमेटो और एप्पल यहाँ दिए हैं, तो एक साथ इन पांचों के केमिकल नेचर, एक साथ खोज डिस्कवरी और एक साथ ये फंक्शंस लिखना और हर बार एक साथ रिवाइज करना, क्योंकि इन पे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। 2022 तक में आए हैं, हर साल आते हैं, every year they are coming now, very very important. अच्छे से क्लियर हो गया। मैंने बहुत जोर दे दे के पढ़ाया है क्योंकि स्टूडेंट्स को ये टफ लगता है और मैं नहीं चाहती कि ये पॉइंट आपका जरा सा भी वीक रह जाए। नाउ एक चीज और समझिए कि जो इथिलीन है स्टूडेंट्स, ये तो गैस है, तो गैस फॉर्म में थोड़ी पेड़ को देंगे, तो इसका इथेफॉन नाम से एक्वस पानी में घोल के सोल्यूशन आता है, वो सोल्यूशन पेड़ को दिया जाता है और फिर धीरे धीरे उसमें से गैस रिलीज होती रहती है और वो प्लांट पार्ट को मिलती रहती है। यानी अगर कोई पूछे कि खेती में, एग्रीकल्चर में, हॉर्टिकल्चर में one of the most widely used plant growth regulator कौन सा है, तो सबसे ज्यादा फंक्शन अपन ने किसके पढ़े, इथिलीन के, जो सब तरह से काम कर रहा है इथिलीन, उसका आंसर होगा एनसीईआरटी की लाइन है। यानी कुछ हार्मोन्स जो हैं वो आप देख सकते हैं वो अकेले काम कर रहे हैं, इंडिविजुअलिस्टिकली एनसीईआरटी की लाइन है, बट कुछ सिनर्जिस्टिकली मिलकर काम कर रहे हैं, कुछ एंटागोनिस्टिकली उल्टा एक दूसरे पे काम कर रहे हैं। ये सब फैक्टर्स हैं जो PLANT GROWTH AND DEVELOPMENT को कंट्रोल कर रहे हैं। तो आइए समझते हैं कि जो फैक्टर्स कंट्रोल करते हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं। वो इंटरनल फैक्टर हो सकता है जिसमें से इंटरसेल्यूलर हार्मोन हो गए प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर, और सेल के अंदर इंट्रासेल्यूलर मतलब जीनोमिक कंट्रोल जेनेटिक्स हो गया। और एक्सटर्नल फैक्टर भी ग्रोथ डेवलपमेंट को कंट्रोल करेंगे, जैसे लाइट, वाटर, टेम्परेचर, ग्रेविटी, ये सब। तो एक्सटर्नल कंट्रोल भी होता है, इंटरनल भी होता है। इंटरनल में इंट्रासेल्यूलर यानी जेनेटिक, इंटरसेल्यूलर यानी हार्मोन्स रेगुलेटर्स हो गए। तो अब आइए स्टूडेंट्स, हम एक्सटर्नल फैक्टर्स में लाइट का और लो टेम्परेचर का असर फूल खिलने पर, फ्लावरिंग पर अंडरस्टैंड करते हैं। नाउ फ्लावरिंग पर जो लाइट की ड्यूरेशन का असर है, फोटो मतलब लाइट, पीरियड मतलब ड्यूरेशन, फोटो पीरियोडिज्म उसे कहते हैं। आपने देखा होगा कुछ पेड़ों के फूल केवल गर्मियों में खिलते हैं जब लंबा दिन है, लॉन्ग डे प्लांट्स कहेंगे, ज्यादा देर धूप चाहिए। कुछ के सिर्फ सर्दियों में खिलते हैं, शॉर्ट डे है, शॉर्ट डे प्लांट्स, कम देर धूप चाहिए। और कुछ में ऐसा कोई पंगा नहीं है, सदाबहार पूरे बारह महीने फूल आते हैं, यानी डे न्यूटर प्लांट्स। ये क्या चक्कर है, इसको समझो, इस पे क्वेश्चन आ रहे हैं कुछ सालों से। एक्चुअली जब भी हम चाहते हैं कि फूल खिले तो जो शूट अपाइसिस है, मेरिस्टेम, उसे फ्लोरल अपाइसिस, फ्लोरल मेरिस्टेम में कन्वर्ट होना होगा। साइंटिस्ट कहते हैं कि इसके लिए एक हार्मोन है फ्लोरिजन रिस्पॉन्सिबल, जो फूल खिलवाएगा। हालाँकि ये हाइपोथेटिकल है, काल्पनिक है, अभी तक साइंटिस्ट ने खोजा नहीं है, ढूंढा नहीं है।
ये हार्मोन कैसे बनता है? साइंटिस्ट ये कहते हैं कि पेड़ कैसे पता करेगा कि मुझे कितनी देर लाइट मिल रही है, मैं फूल खिलाऊं या नहीं, सर्दी है या गर्मी है। तो लाइट परसीव करने के लिए तो हमेशा पिगमेंट चाहिए और वो पिगमेंट हमेशा लीफ में मिलता है। तो जो मैच्योर लीफ है उसके पास एक पिगमेंट है फाइटोक्रोम। नाम से ही समझ में आ रहा है, फाइटो मतलब पेड़ के अंदर, क्रोम मतलब कलर्ड पिगमेंट है। पीआर और पीएफआर, रेड लाइट को एब्जॉर्ब करके फार रेड में कन्वर्ट होता है, फार रेड को एब्जॉर्ब करके रेड, पीआर पीएफआर, हम डिटेल में नहीं जाएंगे। तो ऐसा समझ लो कि लीफ के अंदर क्लोरोफिल कैरोटेनॉइड तो है ही फोटोसिंथेसिस करने के लिए, प्लस मैच्योर लीफ के अंदर फाइटोक्रोम नाम का पिगमेंट है। ये पिगमेंट से डिसाइड होता है कि कितनी देर लाइट आ रही है, पेड़ समझ जाता है, उसके अंदर की घड़ी है, ये क्लॉक है। और फिर वो फ्लोरिजन हार्मोन प्रोड्यूस करेगा लीफ, और वो फ्लोएम के थ्रू शूट अपाइसिस पे जाएगी और शूट अपाइसिस को फ्लोरल अपाइसिस में कन्वर्ट करेंगे। फ्लावर में मैं पढ़ा चुकी हूँ आपको, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आपने पढ़ा है कि जो नोड्स हैं वो पास पास हो जाएंगे, कंडेंस हो जाएंगे नोड्स, और इंटरनोड्स शॉर्ट हो जाएंगे और ऐसे करके फ्लावर बन जाएगा। अब ये जो फाइटोक्रोम है, इस बात को एक बात समझो कि पेड़ जो होते हैं, हर पेड़ को एक मिनिमम अमाउंट ऑफ लाइट चाहिए होती है, जिसे क्रिटिकल पीरियड बोलते हैं। ये क्रिटिकल पीरियड हर स्पीशीज के लिए डिफरेंट होगा ऑब्वियसली। अगर किसी पेड़ को क्रिटिकल पीरियड से ज्यादा लाइट चाहिए, मान लो 10 घंटे क्रिटिकल पीरियड है उसका, उसे 10 घंटे से ज्यादा लाइट चाहिए तो ही फूल खिलेंगे, तो long day plant. Critical period से कम चाहिए तो शॉर्ट डे प्लांट, और क्रिटिकल पीरियड से कोई लेना देना नहीं है, कितनी भी लाइट मिल जाए तो डे न्यूटर प्लांट, राइट। यानी ड्यूरेशन ऑफ लाइट पर डिपेंड करेगा। और इस नॉलेज को यूज कर कर आर्टिफिशियली हम सर्दियों के फूल गर्मी में और गर्मियों वाले सर्दी में भी खिलवा सकते हैं, आर्टिफिशियली कंट्रोल करके। जैसे मुझे पता है कि एक पेड़ है जिसको बहुत लंबी देर लाइट चाहिए, अभी सर्दियां हैं, अभी तो मिल नहीं रही, तो मैं ग्लास हाउस आर्टिफिशियली क्रिएट करके उसको ज्यादा देर लाइट दे दूं। तो ड्यूरेशन ऑफ लाइट, सिर्फ लाइट नहीं, इवन डार्कनेस, उसका कॉम्बिनेशन वो डिसाइड करता है अल्टीमेटली क्रिटिकल पीरियड से ज्यादा चाहिए तो लॉन्ग डे, कम चाहिए तो शॉर्ट डे। क्रिटिकल पीरियड जितना चाहिए, मतलब कोई लेना देना नहीं है क्रिटिकल पीरियड से, तो डे न्यूटर। पता है एक ट्रिक बताऊं आपको याद रखने की, सुनो। क्रिटिकल पीरियड से ज्यादा एक साथ दे दी, लॉन्ग डे में फूल खिलेगा। क्रिटिकल पीरियड से कम दे दी, शॉर्ट डे में फूल खिलेगा। उल्टे नहीं होगा। अब समझो, शॉर्ट डे, दिन छोटा, बहुत आलसी है ये, लंबी रात चाहिए। आपने अगर रात में पांच मिनट को भी लाइट दे दी ना स्टूडेंट्स गुस्सा हो जाते हैं, फूल नहीं खिलाते। यानी इन्हें सिर्फ छोटा दिन और लंबी रात नहीं, लगातार अनइंटरप्टेड डार्क पीरियड चाहिए होता है। और लॉन्ग डे वालों को अगर आपने टुकड़े टुकड़े करके भी क्रिटिकल पीरियड से ज्यादा लाइट दी ना, तो भी बेचारे काम कर लेते हैं। लॉन्ग डे बड़े मेहनती है, लॉन्ग दिन लंबा दिन काम करने वाले। चलिए अब आइए हम एक और फिनोमिनन समझते हैं कि बीज को लो टेम्परेचर की जो जरूरत होती है उसे बोलते हैं वर्नलाइजेशन। आपने सुना होगा, कई बार लोग कहते हैं गांव में, खेती में आपने सुना होगा कि इस बार ठंड अच्छे से नहीं पड़ रही है, फसल खराब हो जाएगी, फूल नहीं खिलेंगे, ठंड अच्छे से नहीं पड़ रही। क्यों? आइए इसको समझते हैं एक एग्जाम्पल से।
बी एम डब्ल्यू नहीं, बी आर डब्ल्यू यानी बार्ले, राई और वीट, याद रखना। बार्ले, राई और वीट, इनकी दो तरह की वैरायटी आती है, स्प्रिंग वैरायटी और विंटर वैरायटी, दोनों बढ़िया फसल देने वाली हैं। अब समझो, एनसीईआरटी में बार्ले, राई, वीट तीनों का नाम लिखा और वीट की डिटेल दी हुई है। स्प्रिंग का मतलब बाहर, बाहर होती है फरवरी मार्च का महीना, फिर गर्मी आती है अप्रैल मई जून, फिर बसंत पतझड़ ऑटम आने लग जाता है, वो सितंबर अक्टूबर वाला समय, और फिर सर्दियां आती हैं दिसंबर जनवरी, और फिर बाहर आ जाती है स्प्रिंग। इस चार को मिलाकर पतझड़ मौसम बसंत बहार, ये चार को मिलाकर एक सीजन कहते हैं, एक साल मानते हैं साइकिल का। अब स्प्रिंग वैरायटी को स्प्रिंग में आपने बीज बोया, फरवरी में बीज बोया मान लो, और एंड ऑफ ग्रोइंग सीजन यानी अप्रैल तक आते आते दो तीन महीने में बीज स्प्राउट भी कर जाएगा, रूट शूट भी बन जाएगी, फूल भी आ जाएगा, फल भी बन जाएगा, यानी गेहूं का दाना मिल जाएगा, ग्रेन मिल जाएगा दो तीन महीने में। विंटर वैरायटी में क्या होता है, विंटर वैरायटी को अगर आपने स्प्रिंग में फरवरी में बोया तो अप्रैल में फूल नहीं खिलता, उसे आपको ऑटम में अक्टूबर नवंबर में बीज बोना पड़ेगा ऑटम में, फिर ठंड आएगी, वो जो सर्दियों का लो टेम्परेचर जब उस सीड को मिलेगा तब वो जर्मिनेट करेगी, छोटी सीडलिंग बनेगी, और फिर जब बाहर आएगा स्प्रिंग आएगी तब उसकी ग्रोथ होगी अच्छी, और फिर वही अप्रैल तक आते आते फूल फल मिलेगा। यानी यहाँ पर अक्टूबर में बीज बोया और अप्रैल में फसल मिल रही है, और पहली वाली स्प्रिंग वैरायटी में फरवरी में बीज बोया और अप्रैल में फसल मिल रही है। तो यहाँ तो दो तीन महीने ही मेरा खेत ऑक्यूपाइड रहा, मैं कुछ और खेती करूंगी, और उसमें तो छः आठ महीने तक मेरा खेत ऑक्यूपाइड रहा। साइंटिस्ट ने सोचने की कोशिश की ऐसा क्यों हो रहा है विंटर वैरायटी के अंदर, उन्हें समझ आया कि इस बीज को ठंड चाहिए, लो टेम्परेचर पर असर होता है फूल खिलने का, फ्लावरिंग का, वर्नलाइजेशन। तो अब साइंटिस्ट क्या करते हैं, आर्टिफिशियली लो टेम्परेचर पहले ही दे देते हैं उस सीड को, विंटर वैरायटी वाले बीज को, और उसे अब फरवरी में बोते हैं। ठंड ऑलरेडी मिल चुकी है, आपको ठंड का वेट करना ही नहीं है, अब आराम से दो तीन महीने में फसल आ जाती है। यानी हमने विंटर वैरायटी को स्प्रिंग वैरायटी में कन्वर्ट कर दिया आर्टिफिशियली लो टेम्परेचर देकर। इसी तरह जो बाइनियल है, बाइनियल मतलब यही एक सीजन में सो करोगे अगले में मिलेंगे, उन्हें हम एनुअल में कन्वर्ट कर सकते हैं सेम इसी तरह से, क्योंकि वो बाइनियल क्यों है, क्यों एक सीजन के बाद अगले सर्दियों के बाद हमको देता है वो गर्मियों में जाकर, क्योंकि वो सर्दियों का इंतजार करता है। हम आर्टिफिशियली लो टेम्परेचर देखकर विंटर वैरायटी को स्प्रिंग वैरायटी में और बाइनियल पेड़ को एनुअल में कन्वर्ट कर सकते हैं। बाइनियल के एनसीईआरटी में तीन एग्जाम्पल दिए हैं, बड़े मजेदार ट्रिक से बताती हूँ। मैं कैब में गई, कैब में आती है कार, और मैं शक्कर लेने गई, तो कैब मतलब कैबेज, कार मतलब कैरेट और शक्कर मतलब शुगर बीट। ये तीन बाइनियल्स हैं जिनकी एनुअल वैरायटीज क्रिएट कर दी गई हैं बाय आर्टिफिशियल वर्नलाइजेशन।
यहां पर आकर हम अब लास्ट टॉपिक पर आ गए इस चैप्टर के, सीड डॉर्मेंसी, जिसे ज्यादातर स्टूडेंट्स छोड़ देते हैं और अभी दो साल से इस पे धड़ल्ले से क्वेश्चंस आ रहे हैं। माय डियर स्टूडेंट्स, देखो कितना आसान है। आप कहोगे मैम हमें पता है जब बाहर की परिस्थिति प्रतिकूल है, अनफेवरेबल है, तो सीड सो जाती है, डॉर्मेंसी में चली जाती है, तो आपने अभी इसी चैप्टर में बताया। पर यहाँ एनसीईआरटी ये नहीं कह रही है, वो कह रही है कि कई बार बाहर की फेवरेबल कंडीशन है, अनुकूल है, फिर भी सीड डॉर्मेंस है। क्यों? स्प्राउट नहीं कर रही, जर्मिनेट कर रही, एनसी नहीं कर रही। एनसीईआरटी उसके तीन कारण कहती है। नंबर वन, हो सकता है hard and impermeable seed coat हो। नंबर टू, हो सकता है कोई केमिकल इनहिबिटर्स हो जो सीड जर्मिनेट नहीं कराने दे रहे हैं, जैसे abscisic acid, phenolic acid and para ascorbic acid. App से याद रखना, ए तो पता ही एब्सिसिक एसिड, वो तो डॉर्मेंसी करवाता ही है, फिनोलिक एंड पैराएस्कॉर्बिक ऐप, या इमेच्योर एम्ब्रियो। अब इनका तोड़ क्या है, इलाज क्या है, ट्रीटमेंट क्या है? अगर इमेच्योर एम्ब्रियो है तो हम कुछ नहीं कर सकते, वी हैव टू वेट कि एम्ब्रियो मैच्योर हो, इंतजार करेंगे। पर अगर इनहिबिटरी सब्सटेंस है ऐप, एब्सिसिक एसिड, फिनोलिक और पैराएस्कॉर्बिक, तो हम इनका तोड़ करने वाला जर्मिनेशन वाले केमिकल्स प्रोवाइड करवा सकते हैं। एनसीईआरटी इसमें पहला एग्जाम्पल देती है जिब्रेलिक एसिड, हम जानते हैं ज से जिब्रेलिन और ज से जो है जर्मिनेशन। दूसरा चिलिंग कंडीशंस, अभी तो हमने देखा सीड डॉट सीड को जर्मिनेट करवाने में ठंडे टेम्परेचर का भी रोल था, लो टेम्परेचर। तो चिलिंग कंडीशंस, जिब्रेलिक एसिड और एक नाइट्रेट्स याद रखना, ये तीनों जर्मिनेशन करवाएंगे। और ऐप यानी एब्सिसिक एसिड, फिनोलिक एसिड और पैरास्कॉर्बिक एसिड जर्मिनेशन को रोकेगा, डॉर्मेंसी करवाएंगे। ध्यान से पढ़ना, दोनों तरह से क्वेश्चन आता है। अब अगर हार्ड इम्परमिएबल सीड कोट है तो क्या करें? एनसीईआरटी कहती है उसको सॉफ्ट करने के दो तरीके हैं। एक मैन मेड तरीका जहां पे विगरस जबरदस्त शेकिंग करेंगे या उसे रगड़ेंगे नाइफ से, चाकू से, सैंड पेपर, रत्ती पेपर से, या प्राकृतिक तरीका नेचुरली जब इसे जानवर खाएंगे तो वो माइक्रोब्स जब उस पर वर्क करेंगे तो उसे सॉफ्ट कर देंगे। So with this students we complete the podcast of plant growth and development. I hope आपको मजे आए हैं। इस चैप्टर को, इस पॉडकास्ट को दो तीन बार सुन लेना और लिख लेना जो ट्रिक्स मैंने, टिप्स मैंने बताई हैं। यहाँ से पक्का दो साल से क्वेश्चंस आ रहे हैं, चार चार पांच पांच, और नॉर्मली स्टूडेंट्स के वीक होते हैं, तो मेरे स्टूडेंट्स के जब ये स्ट्रांग हो जाएंगे तो ये सडनली आपको एज दे देंगे, एडवांटेज दे देंगे। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। Till then a very happy learning and all my love and blessings to you. God bless you.